हम्म बिरयानी तो खैर मैंने अच्छी बनाई है, खाना तो मैं अच्छा ही बनाती हूँ। आप सब भी यही सोच रहे हैं ना कि हमें तो डबल बॉयल जो है वो राइस पे लगाया हुआ है और ख़ुद बेगम जो है बिरयानी उड़ा रही है, तो आप बिल्कुल परेशान ना हो, आप भी बिरयानी खा सकते हैं। तो उसका जो सीक्रेट है वो भी इसी प्लेट के अंदर है। तो चलिए आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं वीडियो बना रही हूँ, हाँ जी, कैसे हैं आप सब? अच्छा, अभी मैंने आपको वीडियो स्टार्ट करते हुए कहा था ये जो आपको अंदर हरे हरी चटनी नज़र आ रही है ना, आज इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। आप यकीन करें कि जो जो आपके मसले हैं ना, यकीन करो ਮੁੱਕਣ ਵਾਲੇ ਨੇ, चाहे आपको डायबिटीज़ है, अगर कोलेस्ट्रॉल का इशू है, और अगर आप वेट कॉन्शियस हैं, अगर आपका वेट बढ़ा हुआ भी है और हाजमे का भी जिन लोगों को मसला है ना, उनके लिए ये जो चटनी है ना, ये the best है। आज सुबह जब मियाँ साहब ऑफिस जाने लगे तो मैंने उन्हें कहा, मैंने कहा जल्दी आइएगा, मैं आप आपके लिए चटनी बनाऊंगी। अब वो बेचारे अभी तक ही घर नहीं आए, अभी तक वो यही सोच रहे हैं कि मेरी चटनी बनाएगी या मेरे लिए चटनी बनाएगी। <laughs> वो थोड़े से डायबिटिक हैं, अमूमन उनका इस तरह होता था कि उनके ना पाँव के ऊपर जिस तरह वो छाले बनने शुरू हो जाते हैं, वो बंद बूट पहनते थे तो उनको वो इशू बहुत ज़्यादा रहता था। अच्छा, यकीन करें कि अल्लाह का करम है कि जब से उन्होंने ये चटनी सुबह शाम खानी शुरू की है और थोड़ा सा ज़ाहिर है वो डायबिटिक थे तो उनको कोलेस्ट्रॉल का भी इशू था, तो ये दोनों जो मसले हैं ना उनके इससे हल हो गए हैं। और जब मैं जब राइस खाने हो या जिस दिन मेरा थोड़ा सा चीट डे हो या कुछ खाने को मेरा मूड हो, तो मैं उस दिन ये चटनी जो है एक चम्मच जो है वो किसी भी मील के साथ, चाहे दोपहर को या चाहे रात को या सुबह, जिस मील के साथ भी मैं चाहे ले लेती हूँ। तो आप यकीन करें इतना ज़बरदस्त मेरा दिन गुजरता है और साथ ही ये आपके weight loss के लिए भी the best है। चलें, बातें तो हमने बहुत सी कर ली, अब हम इस तरह करते हैं अपनी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। पुदीने की हमने दो गठियाँ ले ली, उनके साथ से हमने पत्तियाँ अलग कर ली, उनको इस तरह हमने अलहदा करके अच्छी तरह धो लिया। अच्छा, यहाँ पे मैंने जो दो गठियाँ ली हैं उसकी एंड के ऊपर जो थोड़ी सी पत्तियों के साथ डंडियाँ होती हैं वो बेशक आने दें, लेकिन ऊपर से सख्त डंडियाँ हमने इसके अंदर नहीं डालनी। जितना हमने पुदीना लिया है उससे हाफ़ हमने सब्ज़ धनिया ले लिया, इसको भी अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अनारदाना यहाँ पे मैंने फिफ्टी रुपीज़ का लिया, इसको भी अच्छी तरह से वॉश कर लिया। अब इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है लहसुन। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, इतनी क्वांटिटी के अंदर मैं दो हरी मिर्चें डालूँगी। अच्छा, जो लहसुन है ना वो आपने कोशिश करनी है कि आपको देसी मिले, देसी भी आपको इजीली हर जगह से मिल जाएगा, थोड़ा सा इसे छीलना ज़रा मुश्किल होता है। अब ये तमाम चीज़ें जो है हमने ब्लेंडर में डाल लेनी है। अगर आपका ब्लेंडर थोड़ा सा अगर आप चाहें तो इसके अंदर पानी ऐड कर लें। साथ ही मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड किया है, इसका अच्छा सा थिक सा पेस्ट बन गया। अब आपके सामने है कितना ही खूबसूरत और ये हरी हरी चटनी ये लग रही है। अच्छा, ये जो इसकी क्वांटिटी मैंने अब आपको दिखाई है ना, इतनी आपने दिन में एक दफ़ा खानी है। चाहे आप नाश्ते में दही के साथ ले लें, चाहे आप सालन किसी के साथ भी खा लें, चाहे आप दोपहर में खा लें। और जो डायबिटिक है वो इसे दिन में दो दफ़ा यूज़ करेंगे और यकीन करें कि टेस्ट भी इसका बहुत ही मज़े का है और आप इसे दस से पंद्रह दिन ईज़िली फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। ਮਟਰ ਪੰਜਾਹ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ, ਮੇਥੀ ਸੱਠ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ, ਪਾਲਕ ਵੀਹ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ, ਮਟਰ ਪੰਜਾਹ ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ। ਇਹ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਦੇ ਰੇਟ ਹਨ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀਆਂ ਚੀਮਾ ਕਲੋਨੀ 'ਚ ਵਿਕ ਰਹੀਆਂ।
2,000 Years later.
अच्छा ये जो चटनी है ये मेरे अब्बू भी खाते हैं हर खाने में और अल्लाह का शुक्र है वो माशाल्लाह सेवेंटी फोर इस टाइम उनकी एज है अल्हम्दुलिल्लाह। ना उनको कोई कोलेस्ट्रॉल का इशू है ना ही उनको कोई डायबिटीज़ है अल्लाह का करम है। और आप यकीन करें कि अभी तक उनका एक दांत भी नहीं निकला। तो ये वो चटनी हर रोज़ ज़रूर खाते हैं इसी वजह से हमें भी ये आदत बन गई है चटनी खाने की। अच्छा आपने ज़रूर इसको ट्राई करना है और मुझे ज़रूर जो है ना आपने ज़रूर मेरे साथ शेयर करना है कि अगर आपने इसे यूज़ किया तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा। देखें तो हंड्रेड परसेंट देखें घर के मिसालों से बनी है हर्बल है ऑर्गेनिक है तो आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा और दुआओं में भी हमेशा याद रखा करें। मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। वैसे ना बंदा ऑन कैमरा बंदा बूटी नहीं खा सकता।
सही बात है मामा।
तो मुँह खोलना पड़ता।
खाला के चलो पर तो मामा दस दस विंग्स खा लिए थे।
वो फिर विंग्स भी तो थे ना वो तो खाने ही थे।